यूनिवर्सिटी में क्षितिज अपने दो दोस्त कुणाल और पारस के साथ पढ़ता है। वे तीनों बचपन के अच्छे दोस्त हैं, जो दोस्ती के कारण ही एक ही यूनिवर्सिटी में पढ़ने आए हैं। उनकी क्लास की सबसे सुंदर और पढ़ाई में टॉपर लड़की है सिमरन। फिर भी सबकी नजर सिमरन पर कम और उसकी दोस्त रोशनी पर ज्यादा रहती है और रोशनी भी उसी क्लास में पढ़ती है। कुणाल, क्षितिज और पारस तीनों अपनी बाइक के साथ कॉलेज के बाहर रास्ते में बैठकर बात कर रहे हैं।
ओए ओए देख, देखो तेरी भाभी आ रही है। चुप कर, वो मेरी नहीं तेरी भाभी आ रही है। यार मुझे एक बात बताओ कि सिमरन क्लास की सबसे सुंदर लड़की है और पढ़ाई में भी इतनी अच्छी है, लेकिन फिर भी उसे कोई नहीं देखता, क्यों? क्योंकि रोशनी के जैसा कोई नहीं। तमीज से नाम ले यार, भाभी है वो तेरी।
सभी बात कर ही रहे होते हैं कि रोशनी और सिमरन उनके पास से आकर उनको बिना देखे ही आगे निकल जाती हैं।
<laughs> इग्नोर कर गई। कोई बात नहीं, तुम देखते जाना, मैं एक दिन रोशनी को अपनी बाइक पर जरूर घुमाऊंगा। चल देखते हैं कि कब आएगा वो दिन।
कुणाल, क्षितिज, पारस तीनों अपनी कोशिश में लग जाते हैं। पारस सिमरन को प्रपोज करता है और जल्द ही सिमरन हाँ कर देती है। पारस सिमरन को लेकर कुणाल और क्षितिज के पास आता है।
मैं और सिमरन अब रिलेशन में आ गए हैं दोस्तों, कॉन्ग्रेचुलेशन ब्रो। अच्छा भाई, बिना बताए? चल ठीक है, अब तू मेरा भी जुगाड़ करा दे सिमरन से कहकर।
कैसा जुगाड़?
ये तुम्हारी दोस्त रोशनी से दोस्ती करना चाहते हैं।
ओह, इतना सा काम है। आज शाम को तुम पार्टी का इंतजाम करो, मैं रोशनी को लेकर आ जाऊंगी। तुम खुद उससे बात कर लेना।
थैंक यू सिमरन, तुम बात करो, मैं शाम की तैयारी करने जा रहा हूँ।
क्षितिज और कुणाल पारस व सिमरन को वहीं छोड़कर चले जाते हैं और रोशनी को प्रभावित करने के लिए हर संभव तैयारी करने लगते हैं।
क्षितिज, तू मेरा दोस्त है ना, तो किसी और को देख ले यार। कॉलेज में इतनी सारी लड़कियां हैं और अभी तो फर्स्ट ईयर ही है यार, तुझे भी अच्छी लड़की मिल जाएगी। जो ज्ञान तू मुझे दे रहा है ना, वो तू भी फॉलो कर सकता है मेरे भाई। ठीक है, रोशनी जिसे भी पसंद करती है, लेकिन कोई भी लड़ाई नहीं करेगा, ये फैसला तुमको मानना होगा। हाँ ये ठीक है।
दोनों ने अपने कमरे पर ही बहुत अच्छे से तैयारी की। शाम को पारस सिमरन और रोशनी को लेकर आ गया।
हेलो रोशनी।
हेलो, कैसे हो?
रोशनी तुम बहुत सुंदर हो यार, ये सारी तैयारियां मैंने तुम्हारे लिए की हैं।
That's great Kunal, thank you. तुम भी बहुत स्वीट हो। आज की पार्टी खत्म हो जाती है और सभी एक दूसरे का नंबर ले लेते हैं। कुणाल और रोशनी का भी एक साथ घूमना शुरू हो जाता है। फिर एक दिन अचानक कुणाल का दरवाजा बंद हो जाता है और पारस और कुणाल कमरे का दरवाजा खुलवाते हैं, लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आती। हॉस्टल का वार्डन पुलिस को कॉल करता है।
दरवाजा तोड़ दो।
दरवाजा तोड़ दिया जाता है तो उन्होंने देखा कि बाथरूम में कुणाल की लाश पड़ी है। यह देखकर सभी दोस्त रोने लगते हैं।
चेहरे के निशान से तो लग रहा है कि किसी जंगली जानवर ने इसे मारा है, लेकिन बाथरूम के अंदर जानवर कैसे?
पुलिस कुणाल के दोस्तों से भी पूछताछ करती है। कोई सबूत ना मिलने पर सबको छोड़ देती है।
रोशनी, तुम्हारा दुख मैं समझता हूँ, लेकिन तुम खुद को अकेला मत समझना। हाँ रोशनी, हम सब तुम्हारे साथ हैं।
रोशनी, आज तुम मेरे साथ घर चलो। नहीं, मेरा मन बहुत खराब हो रहा है, मैं अपने हॉस्टल ही जा रही हूँ। रोशनी अपने हॉस्टल चली जाती है। अगले दिन सिमरन और रोशनी कहीं बाहर घूमने जाते हैं कि तभी क्षितिज की कॉल आती है और वह किसी अनहोनी घटना की खबर सुनाता है। सिमरन और रोशनी दौड़कर बॉयज हॉस्टल जाकर देखती हैं कि पारस का भी किसी ने मर्डर कर दिया है और उसकी लाश भी बाथरूम में ही पड़ी है। पारस के दोस्त फिर से विलाप करते हैं और पुलिस वाले तीनों को पुलिस स्टेशन ले जाते हैं।
पारस की भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है और इसमें बड़ी बात यह है कि पारस का मर्डर भी बिल्कुल कुणाल की तरह ही हुआ है। <laughs> मेरे दोस्त कुणाल और पारस, कैसे रहूंगा मैं अब उनके बिना, कैसे? <laughs> देखो क्षितिज, तुम ज्यादा ड्रामा मत करो, हम अच्छे से जानते हैं कि वो मर्डर तुमने किया है। ये क्या कह रहे हैं आप? वो मेरे बचपन के दोस्त थे, बहुत प्यार करता हूं मैं उन्हें। भला मैं मैं ऐसा क्यों करूंगा? क्योंकि तुम्हारी नजर उनकी गर्लफ्रेंड पर थी और रोशनी तुम्हें नहीं मिली थी। ऐसा नहीं है, आप भ्रम फैला रहे हो।
क्षितिज, तुम अपने स्वार्थ के लिए इतना नीचे गिर जाओगे, मैं सोच भी नहीं सकती थी। रोशनी और सिमरन क्षितिज को पुलिस स्टेशन में ही छोड़कर हॉस्टल वापस लौट जाती हैं। क्षितिज को शक के तौर पर पुलिस थाने में ही रख लेती हैं। हॉस्टल में सिमरन, मुझे इस हालत में तुम्हें अकेला तो नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन मुझे आज अपने घर जाना होगा और मैं जा रही हूँ। कोई बात नहीं रोशनी, तुम चली जाओ। रोशनी अपने घर चली जाती है और पूरे हॉस्टल और कॉलेज कैंपस में इस बात का डर बैठ जाता है कि दो दिन में दो मर्डर, वो भी किसी जानवर के द्वारा। कोई भी अकेला रहने या क्लास जाने को तैयार नहीं है। सभी डर की वजह से अपने दोस्तों के साथ ही कैद है। कॉलेज कैंपस में सनसनी फैली हुई है कि तभी एक और कहर उनके ऊपर टूट पड़ता है। खबर मिलती है कि सिमरन को भी मारने की कोशिश की गई है, लेकिन समय रहते कोई पहुंच गया और उसे हॉस्पिटल पहुंचा दिया। कॉलेज में
यहाँ जरूर कोई बड़ी साजिश है। आज सिमरन पर भी अटैक हुआ। हमें जल्दी ही ये हॉस्टल छोड़ देना चाहिए दोस्तों।
तभी वापस वहां पुलिस आ जाती है और अपनी जांच पड़ताल शुरू करती है।
हमने सिमरन के कमरे की जांच पड़ताल की और उससे पहले भी कुणाल और पारस की रिपोर्ट्स को दोबारा पढ़ा, तो हमने उसमें पाया है कि इन तीनों पर हमलावर ने एक ही तरह से प्रहार किया है, जिससे साफ हो जाता है कि हमलावर एक ही है और इन तीनों का गला दबाने की और मुंह नोचने की कोशिश की गई है।
इतना शातिर अपराधी कौन हो सकता है? वो एक नाग या नागिन है। कैसी बातें कर रहे हैं आप सर? हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम ने हमें बताया कि उन्हें वहां सांप की कैंचुली के टुकड़े मिले हैं। हॉस्टल में कहर आ गया है, नागिन का कहर। हम सभी यहाँ से जा रहे हैं। रोशनी कहाँ है? कहीं उसको भी तो नहीं मार दिया? रोशनी तो आज पहले ही अपने घर जा चुकी है।
पूरा कॉलेज कैंपस खाली हो जाता है। पुलिस क्षितिज को छोड़ देती है और वह अपने घर आ जाता है। सिमरन भी अपने घर आ जाती है। एक दिन रोशनी क्षितिज को कॉल करती है। हेलो क्षितिज, सॉरी यार, मुझे माफ कर दो। मैं उस समय सोचती थी कि तुम कातिल हो, लेकिन मुझे अब पता चला है कि उन दोनों को किसी नागिन ने मारा है।
अरे नहीं, तुम अब परेशान मत हो।
मैं तुमसे अभी मिलना चाहती हूँ, मुझे अकेले यहाँ बहुत डर लग रहा है। क्षितिज रोशनी को अपने घर का पता बता देता है और वह क्षितिज के साथ रहने लगती है। कुछ दिनों में सिमरन भी क्षितिज से मिलने आती है तो वह रोशनी को यहाँ देखकर चौंक जाती है। कहाँ छुप गई थी सिमरन? तुम्हारा तो मुझे कब से इंतजार था।
क्या मतलब है तुम्हारा?
कुछ भी तो नहीं, मैं तो बस कहना चाहती थी कि उस दिन नागिन से हम बच गए थे। हम बच गए, ये कितनी खुशी की बात है। कहीं वो मुझे कुछ कर ना दे, इसलिए मैं भी यहाँ चली आई।
तुमने यहाँ आकर सही किया रोशनी, अब तुम यहीं आराम से रहो।
रोशनी सिमरन और क्षितिज के साथ ही रहने लगती है। एक दिन क्षितिज देखता है कि रोशनी ने सिमरन को गांव के कुएं में लटकाया हुआ है। क्षितिज ये देखकर जोर से चीखता है और उनकी ओर दौड़ता है।
उसे कुछ मत करना रोशनी, उसे कुछ मत करना।
क्षितिज की चीखते हुए आंख खुलती है तो वह स्वयं को बिस्तर पे पाता है। तभी वहां रोशनी व सिमरन भी आ जाते हैं। क्या हुआ क्षितिज, तुम क्यों चिल्ला रहे थे? कोई बुरा सपना देखा क्या?
नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है।
अब तुम ज्यादा झूठ बोलने की कोशिश मत करो।
हाँ, मैंने एक सपना देखा था।
रोशनी वहां से उठकर चली जाती है और दरवाजे के बाहर खड़ी होकर चुपचाप बात सुनती है। क्या हुआ क्षितिज, ऐसा क्या देख लिया तुमने जो इतना डर गए?
मैंने देखा कि रोशनी ने तुमको कुएं में लटकाया हुआ है।
सिमरन को कोई बात याद आ जाती है और वह चुपचाप वहां से जाने लगती है।
क्या हुआ सिमरन, तुम इतना डर क्यों गई? अरे ये तो सिर्फ एक सपना था।
मुझे अब नींद आ रही है, मैं जा रही हूँ, सुबह मिलते हैं। सिमरन जैसे ही दरवाजे से बाहर निकलती है, रोशनी उसका हाथ पकड़कर खींच लेती है। मेरी बात ध्यान से सुनो, ज्यादा इधर उधर दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, समझी ना? सिमरन अपना हाथ छुड़ाकर डरते हुए जल्दी से अपने कमरे में चली जाती है। अगली सुबह सिमरन और क्षितिज बाहर सोफे पर बैठकर बात कर रहे हैं।
आज हम शॉपिंग पर चलते हैं।
सुबह सुबह ये अच्छा आइडिया दिया है तुमने।
हाँ, वैसे भी अब हम जल्दी ही शादी करने वाले हैं।
तभी वहां रोशनी भी आ जाती है। क्या शादी?
ओह सॉरी रोशनी, हम तुम्हें बताना ही भूल गए थे।
हाँ लेकिन सिमरन तो पारस के साथ।
उसके जाने के बाद सिमरन का कोई सहारा नहीं था, तो इसीलिए हमने ये फैसला लिया।
अच्छा बेटा, शादी करने का प्लान है? कुणाल और पारस के मरने का बस इन दोनों को ही फायदा हुआ है।
किस सोच में पड़ गई रोशनी तुम भी। चलो एक काम करो, हमारे साथ चलो।
सिमरन, क्षितिज व रोशनी तीनों बाहर शॉपिंग पर जाते हैं और वहीं लंच करते हैं। मैं वॉशरूम जाकर आती हूँ। रोशनी वॉशरूम में चली जाती है। तभी पीछे से शोर होता है। क्षितिज और सिमरन देखते हैं कि एक टेबल के पास कोई नागिन आ गई है और यह देखकर लोगों में खलबली मच जाती है। टीवी पर भी नागिन के कहर की घटना ही न्यूज में आ रही होती है।
सांप, सांप!
तभी नागिन वहां से चली जाती है और वॉशरूम में से रोशनी दौड़ते हुए आती है। मुझे डर लग रहा है, कहीं ये वही नागिन तो नहीं?
अरे नहीं रोशनी, दुनिया में बहुत सारी नागिन हो सकती हैं।
चलो जल्दी घर चलते हैं।
हाँ लेकिन हमें पहले पंडित जी के पास जाना है।
बाद में चलते हैं ना? नहीं क्षितिज, आज ही जाना जरूरी है। ठीक है, मुझे यहाँ कुछ काम है, मैं शाम को घर आऊंगी। क्षितिज और सिमरन मंदिर जाने के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में गाड़ी गड़बड़ हो जाती है।
ये गाड़ी भी अभी खराब होनी थी क्या?
यहाँ तो आसपास कोई मैकेनिक भी नहीं दिख रहा है।
तुम गाड़ी में ही रुको, मैं किसी को कॉल करता हूँ।
क्षितिज मैकेनिक को कॉल करता है और सिमरन को गाड़ी में एक नागिन अपना फन लहराते हुए दिख जाती है। यह देखकर सिमरन की चीख निकल जाती है। बचाओ, बचाओ!
क्या हुआ?
न, न, नागिन, वहां नागिन है। क्षितिज देखता है कि गाड़ी में कोई नागिन नहीं है।
सिमरन, तुम्हारे मन में भ्रम घुस गया है, यहाँ कोई नागिन नहीं है।
मेरा विश्वास करो, मैंने उसे देखा है।
तुम रेस्टोरेंट की घटना के बाद उसे याद कर रही हो, इसीलिए तुमको ऐसा लग रहा है।
क्षितिज, मेरा विश्वास तो करो, मैंने सच में उसे देखा यहाँ।
अच्छा आओ, हम पंडित जी के पास चलते हैं और फिर शादी करके जल्दी ही ये शहर छोड़ देंगे।
क्षितिज और सिमरन मंदिर पहुंच जाते हैं।
प्रणाम पंडित जी। सदैव जीते रहो। पंडित जी, हम शादी करना चाहते हैं। वैसे तुम दोनों का शादी का योग तो है, लेकिन मुझे अभी कुछ रुकावटें दिखाई दे रही हैं। कैसी रुकावटें पंडित जी? मुझे तुम दोनों पर नागिन का साया दिखाई दे रहा है।
हाँ पंडित जी, मैं भी कब से इन्हें यही बात समझाना चाहती हूँ।
लेकिन नागिन का साया तो कॉलेज में था ना? वो नागिन है, कहीं भी आ जा सकती है। अब हम क्या करें पंडित जी? तुम पहले यहाँ से सीधे मेरे गुरुदेव के पास जाओ, वो निश्चित ही तुमको मुक्ति दिला देंगे।
आप जल्दी से गुरुदेव का पता बताइए। पंडित जी क्षितिज और सिमरन को गुरुदेव का पता बता देते हैं।
जैसा कि मैं अपनी शक्तियों से देख पा रहा हूँ कि सिमरन पर एक बार पहले भी जानलेवा हमला हो चुका है, अब इसे आगे बचा कर रखना।
क्षितिज और सिमरन पंडित जी से डरते हुए विदा लेते हैं।
दोनों रास्ते में बात करते हुए जा रही हैं।
तुम सही कह रही थी कि गाड़ी में कोई नागिन है।
अगर अभी भी गाड़ी में छुपकर बैठी हो तब?
तुम पीछे मत देखो, मैं तेज स्पीड में गाड़ी चलाता हूँ और हम जल्दी ही गुरुदेव के पास पहुंच जाएंगे।
रास्ते में कुछ अच्छी अच्छी चीजें देखकर क्षितिज और सिमरन का ध्यान भटक जाता है।
वैसे सिमरन, तुम्हारे साथ उस दिन हॉस्टल में क्या हुआ था? तुमने कुछ बताया नहीं।
छोड़ो क्षितिज, कोई और बात करते हैं।
तुम हर बार ऐसे ही कर देती हो, बात को घुमाओ मत, जल्दी बताओ।
कुछ नहीं, छोड़ो। तभी क्षितिज का फोन बजता है। उसने उठाकर देखा तो रोशनी की कॉल होती है।
हेलो।
क्षितिज, तुम आए नहीं अभी तक?
हाँ, हम आ रहे हैं, रास्ते में ही हैं।
सब ठीक है ना?
तुमको छुपा तो नहीं रही हो ना?
अरे नहीं नहीं, कैसी बातें कर रहे हो, सब ठीक है। फोन कट जाता है। हमें लगता है कि नागिन हमारे पीछे है, हमें इसकी सूचना पुलिस इंस्पेक्टर को दे देनी चाहिए।
उस नागिन का समाधान गुरुदेव कर देंगे, इसमें बीच में पुलिस को शामिल मत करो, वरना हमें भी कोई समस्या हो सकती है।
ठीक है, तो तुम गाड़ी थोड़ी तेज चलाओ।
अच्छा बताओ कि क्या हुआ था उस दिन तुम्हारे साथ?
उस दिन जब हॉस्टल में रोशनी मुझे अकेले छोड़कर अपने घर चली गई थी तब। अच्छा सिमरन, मैं जा रही हूँ। ठीक है, बाय बाय। कौन दुश्मन है हमारा, किसने मारा है सबको? अब जो भी हो, मैं भी यहाँ से निकल जाऊंगी। तभी रोशनी वापस आती है। तुम गई नहीं अभी तक? हाँ, मैं कुछ भूल गई थी। बताओ क्या भूल गई थी तुम? तुम पहले मुंह धोकर आओ, तब बात करते हैं। अरे रोशनी, तुम्हारे बैग से ये किसका लॉकेट बाहर लटक रहा है? मुझे तो ये पारस का लग रहा है। ओह हाँ, ये एक बार पारस ने मुझे दिया था, लेकिन मैंने तो कल ही पारस के गले में देखा था। अरे तुम ज्यादा मत सोचो, जाओ और मुंह धोकर आओ। सिमरन मुंह धोने चली जाती है। बाथरूम में कोई पीछे से आया। उसने सिमरन का गला किसी रस्सी से दबाने की कोशिश की। कौन है? कौन है? छो, छोड़ो मुझे। आज तो तुझे मरना ही होगा। हाँ, मुझे मत मारो, मुझे मत मारो। ये आवाज तो मुझे जानी पहचानी लग रही है। हाँ, तो कुछ और मिनटों की ही मेहमान है। तुम कर रही हो ये मर्डर, लेकिन क्यों? तभी रोशनी ने सिमरन का गला दबा दिया और उसका पूरा मुंह नाखूनों से नोच दिया। तभी कमरे में किसी आने की आहट होती है और रोशनी बाथरूम की खिड़की से कूद जाती है।
क्या रोशनी ने?
मैंने उसका चेहरा नहीं देखा, लेकिन आवाज रोशनी की ही थी। तभी गाड़ी के आगे रोशनी आकर खड़ी हो जाती है। रोशनी!
रोशनी यहाँ? अरे तुम लोग मुझे देखकर इतने डर क्यों गए हो? क्या हुआ, सब ठीक है ना?
रोशनी, तुम यहाँ कैसे?
मैं इस तरफ से निकलकर जा रही थी तो तुम लोग दिख गए। वैसे आप लोग भी तो घर ही जा रहे हो, चलो मैं भी आपके साथ ही चलती हूँ। क्षितिज और सिमरन एक दूसरे की तरफ देखते हैं। रोशनी भी उनके साथ गाड़ी में बैठ जाती है। क्षितिज, हम किस ओर जा रहे हैं? ये तो मुझे घर का रास्ता नहीं लगता।
रोशनी, हम अपने गुरुदेव के पास जा रहे हैं।
तीनों गुरुदेव के पास पहुंचते हैं। क्षितिज और सिमरन गुरुजी के चरण स्पर्श करके उनको प्रणाम करते हैं। गुरुदेव रोशनी को सिमरन और क्षितिज के साथ देखकर चौंक जाते हैं।
क्या आप एक दूसरे को जानते हो? हाँ, रोशनी मेरी शिष्या है।
रोशनी नागिन रूप में आ जाती है। क्षितिज और सिमरन ये देखकर चौंक जाते हैं और डरने लगते हैं।
क्या रोशनी एक नागिन है? हाँ, लेकिन तुम मेरे पास कैसे आए? गुरुदेव, हमें पंडित जी ने आपके पास भेजा है।
गुरुदेव मुस्कुराते हैं। तभी वहां पुलिस भी पहुंच जाती है।
क्षितिज और सिमरन, तुम दोनों बच गए, ये सही है। हमको सूचना मिली थी कि वो जहरीली नागिन तुम्हारे साथ ही है।
इंस्पेक्टर की बात सुनकर रोशनी बहुत गुस्से में आ जाती है और फिर क्षितिज की ओर मारने के लिए बढ़ती है। गुरुदेव ये देख लेते हैं और फिर उसे अपनी शक्तियों से बांध देते हैं।
सच सच बताओ, तुमने पारस और कुणाल को क्यों मारा? तुम सिमरन और क्षितिज को क्यों मारना चाहती हो?
मैं सबको मार दूंगी, सबको मार दूंगी, जैसे मैंने उन दोनों को मारा। हाँ।
कैसे मारा तुमने उन दोनों को?
मैं पहले रोशनी बनके कॉलेज में आई और कुणाल को फंसाया, फिर एक दिन।
चलो आज कहीं बाहर चलें।
नहीं, तुम्हारे हॉस्टल ही चलते हैं।
अरे वाह, तुम तो बहुत ही सही गर्लफ्रेंड हो मेरी, बिल्कुल भी खर्चा नहीं कराती हो। चलो हॉस्टल चलते हैं।
कुणाल और रोशनी हॉस्टल आ जाते हैं।
मैं तुम्हारे लिए कुछ बाहर से ऑर्डर करूं?
तुम अपने हाथ से बनाओगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
मैं तुम्हारे लिए कॉफी बनाता हूँ।
रूम का दरवाजा भी लॉक कर दो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि यहाँ पर कोई आए। कुणाल कॉफी बनाकर ले आता है और रोशनी के हाथ से थोड़ी सी कॉफी कुणाल के कपड़ों पर गिर जाती है। ओ सॉरी सॉरी।
कोई नहीं, मैं वॉशरूम जाकर साफ करके आता हूँ।
कुणाल वॉशरूम में चला जाता है, लेकिन तभी लाइट कट जाती है और वहां बिल्कुल अंधेरा हो जाता है और नाग के जैसी दो आंखें वहां चमकती हैं।
रोशनी, रोशनी, तुम कहाँ हो?
कुणाल वॉशरूम से बाहर निकलने की कोशिश करता है, लेकिन रोशनी अपने नागिन रूप में आ जाती है और अपनी पूंछ को उसके गले से लपेट लेती है। रोशनी कुणाल की गर्दन दबा देती है और कुणाल मर जाता है। कुणाल के मरने के बाद रोशनी वहां से गायब हो जाती है। क्षितिज और सिमरन ये सुनकर रोने लगते हैं।
और पारस को कैसे मारा तुमने?
जैसे मैंने कुणाल को मारा, बिल्कुल ऐसे ही पारस को मार दिया, लेकिन ये तड़प तड़प कर मरा था बेचारा।
लेकिन जब पारस का मर्डर हुआ तुम तो मेरे साथ थी ना?
मैं कोई इंसान नहीं हूँ जो एक ही जगह रहूँगी। मैं कहीं भी आ जा सकती हूँ और वैसे भी मैंने पारस को सिमरन बनकर मारा था। <laughs>
क्या?
हाँ, और उसका तड़पना मुझे बहुत सुख दे रहा था।
रोशनी सिमरन के रूप में आकर पारस का गला पकड़ लेती है।
सिमरन, तुम मुझे क्यों मार रही हो? तुम तो मुझे प्यार करती हो ना। क्या हुआ? मुझे छोड़ दो प्लीज, मुझे छोड़ दो। क्यों मारा तुमने इनको? क्या दुश्मनी है तुम्हारी इनसे?
पहले मुझे खोल दो।
तुमको मैं जरूर आजाद करूंगा, लेकिन पहले बताओ मुझे।
क्षितिज और उसके दोस्तों ने मेरे नाक को मारा था।
क्षितिज, पारस और कुणाल तीनों जंगल में जाते हैं। तभी उनकी नजर एक नाग नागिन के जोड़े पर पड़ती है।
ओ भागो नाग! मुझे तो लगता है कि ये मणि वाले नाग नागिन का जोड़ा है, लेकिन यहाँ क्या कर रहा है? यह जंगल इनका घर है तो ये जंगल में ही रहेंगे ना। मुझे बहुत डर लग रहा है, जल्दी यहाँ से भागो। अरे कुछ नहीं होगा, मैं अपने दादाजी की पिस्तौल चुरा कर ले आया हूँ, इनको अभी खत्म कर देता हूँ। नहीं यार, नाग को नहीं मारते, इसने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? कुणाल गोली चला, मजा आएगा। नहीं नहीं कुणाल, ऐसा मत करना। कुणाल तू गोली चला यार।
कुणाल दोनों की बात सुनकर कुछ सोच समझ नहीं पाता है और गोली चला देता है, जो जाकर नाग को लगती है। नाग को गोली मारकर तीनों वहां से डरकर भागते हैं। गोली लगने के बाद नाग नागिन दोनों मानव रूप में आ जाते हैं।
मुझे गोली लग गई है, अब तुम्हें अकेले छोड़कर ही जाना होगा।
नहीं नागराज, तुम ऐसे नहीं जा सकते।
जाना तो मैं भी नहीं चाहता, लेकिन दुष्ट लड़कों ने हम प्रेमियों को अलग कर दिया। मुझे माफ कर दो।
नागराज मर जाता है और वापस नाग रूप में आ जाता है। नागिन नाग के मृत शरीर को हाथ में उठाकर कसम खाती है।
मैं कसम खाती हूँ नागराज कि तुम्हारे कातिलों को सजा देकर ही रहूंगी, उनको भी मार दूंगी।
नागिन कॉलेज के बाहर जाती है और एक खूबसूरत लड़की रोशनी बनकर कॉलेज के अंदर प्रवेश करती है।
फिर उस दिन से ही लग गई मैं इनकी तलाश में।
लेकिन तुमने सिमरन को मारने की कोशिश क्यों की?
मैं सिमरन को मारना नहीं चाहती थी, बल्कि उसे तड़पाना चाहती थी। लेकिन पारस का लॉकेट मेरे पर्स में सिमरन ने देख लिया था और मुझे डर था कि क्षितिज को मारने से पहले ये किसी को बता न दे।
मैं तुमको एक मौका देता हूँ कि अगर तुम यहाँ से जाना चाहो तो जा सकती हो।
ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करो, मैं क्षितिज को मार कर ही रहूंगी।
गुरुदेव, ये नागिन बहुत जहरीली हो गई है, इसको छोड़ना ठीक नहीं रहेगा।
ठीक है, मुझे छोड़ दीजिए, मैं किसी को कोई भी नुकसान नहीं करूंगी।
गुरुदेव नागिन को छोड़ देते हैं और वह जाने लगती है, लेकिन जाते जाते वह क्षितिज का गला पकड़ लेती है।
दूर रहना सब, कोई आगे नहीं बढ़ना, नहीं तो मैं क्षितिज को मार दूंगी।
रोशनी हाथ में एक चाकू ले लेती है, जिससे क्षितिज के गले पर लगाकर सबको डराती है।
रोशनी, एक गलती उस दिन उन लड़कों से हुई थी और आज वही गलती तुम कर रही हो।
कैसे गुरुदेव?
तुम एक बार उस घटना को फिर से सोचो, क्या क्षितिज ने नागराज को मारने का समर्थन किया था?
रोशनी याद करती है।
मत मार कुणाल, ये ठीक नहीं है। कुणाल, नाग को मत मार, किसी की हत्या करना पाप है।
रोशनी को जब याद आता है तो वह क्षितिज का गला छोड़ देती है।
आप सही कह रहे हैं गुरुदेव, अब मैं नागलोक जा रही हूँ।
रोशनी गुरुदेव को प्रणाम करके नागलोक चली जाती है। गुरुदेव भी सिमरन और क्षितिज को आशीर्वाद देते हैं और दोनों अपने घर चले जाते हैं।
ऐसी इंटरेस्टिंग story देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी story आपसे मिस ना हो जाए।